प्रोग्रामिंग सीखने के लिए हमारे Channel Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको what is computer से लेके computer generations, component, characteristics, full form, input device, output device, storage device, CPU, RAM, ROM, memory, इन सभी चीज़ों को डिटेल में डिस्कस करूंगा इसी एक वीडियो में, इसी कम्प्यूटर वाले वीडियो में। फुल एक्सप्लेनेशन इसीलिए मैंने लिखा है। सबसे पहले कम्प्यूटर क्या होता है डेफिनेशन से स्टार्ट कर रहे हैं, फिर आगे डिस्कस कर रहे हैं। Computer is an electronic device. Computer एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस इसे इसलिए कहा गया है क्योंकि ये इलेक्ट्रिक से चलता है। इसे चलाने के लिए आपको क्या करना है, बिजली देना पड़ेगा, अपने घर का पावर सप्लाई करना होगा कम्प्यूटर के पास। Which is developed by Charles Babbage near by nineteen century, जो कि चार्ल्स बैबेज के द्वारा नाइनटीन सेंचुरी के आसपास डेवलप किया गया था। कौन डेवलप किया गया था? कम्प्यूटर डेवलप किया गया था। ये जो नेम आपको दिख रहा है, इस नेम को थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, चार्ल्स बैबेज। एग्जाम में ये नेम अक्सर पूछा जाता है कम्प्यूटर के एमसीक्यू वाले क्वेश्चन में, ठीक है। तो ये हो गया कम्प्यूटर क्या होता है। अभी कम्प्यूटर का फंक्शन क्या क्या है, यानी कम्प्यूटर काम कैसे करता है, क्या क्या काम करता है, उसे देखो। It take inputs data from the input devices. Computer क्या करता है, इनपुट डिवाइसेस से इनपुट को लेता है, यानी कीबोर्ड और माउस, इनपुट डिवाइस यही होता है, इसी से इनपुट लेगा। स्टोर्स, उस इनपुट को स्टोर करता है। एंड प्रोसेस्ड, इनपुट डेटा को प्रोसेस करता है। ये प्रोसेस करने के बाद क्या करेगा, एंड प्रोड्यूस आउटपुट, आपके आउटपुट स्क्रीन में यानी आउटपुट डिवाइस में आपको आउटपुट दे देगा। ये सिंपल सा काम होता है अपने कम्प्यूटर का। फिगर में देख लो, सबसे पहले तो इनपुट लेगा, इनपुट डिवाइस यानी कीबोर्ड माउस से जहाँ से हम देंगे इनपुट को, यहाँ पे क्या करेगा, प्रोसेस करेगा। प्रोसेस यहाँ पे समझिए सीपीयू है जो कि प्रोसेस कर रहा है। प्रोसेस करने के बाद उसी इनपुट को प्रोसेस करने के बाद आउटपुट देगा आपके आउटपुट स्क्रीन में यानी आउटपुट डिवाइस में, मॉनिटर या फिर प्रिंटर में। तो ये हो गया अपना कम्प्यूटर का बेसिक डेफिनेशन। अभी हम आपको कम्प्यूटर का फंडा, फंडामेंटल यानी कंपोनेंट के बारे में बताने जा रहे हैं, फिर आगे कैरेक्टरिस्टिक्स बताएंगे। कंपोनेंट क्या होता है कम्प्यूटर का वो देखो, दो होता है, एक होता है हार्डवेयर और सेकंड होता है सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, इनमें क्या डिफरेंस है, इसके ऊपर एक वीडियो मैंने बनाया है, वो वीडियो आपको इसी वीडियो के ऊपर में आई बटन में मिल जाएगा। हार्डवेयर वो कंपोनेंट होता है कम्प्यूटर का जिसे आप टच कर सकते हो, यानी फिजिकल कंपोनेंट। सबसे पहला होता है इनपुट डिवाइस। इनपुट डिवाइस मतलब कीबोर्ड माउस। सेकंड होता है आउटपुट डिवाइस, यानी आपका मॉनिटर, प्रिंटर, ये सभी आउटपुट डिवाइस है जहाँ से आउटपुट आता है। स्टोरेज डिवाइस जहाँ पे आप अपने डेटा को स्टोर करके रख सकते हो, इसे कम्प्यूटर का ब्रेन भी कहा जाता है, ठीक है, याददाश्त जहाँ पे ये डेटा इन्फॉर्मेशन को स्टोर करके रखता है। मेमोरी होता है प्राइमरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी, वही होता है स्टोरेज डिवाइस। ये हो गया सीपीयू। सीपीयू को तो कम्प्यूटर का ब्रेन कहा जाता है, यही सब कुछ है कम्प्यूटर के लिए, सब काम यही करता है।
इसके बारे में आगे डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं। फिलहाल यहाँ पे सॉफ्टवेयर को देखिए, सेकंड कंपोनेंट होता है अपना Computer का। सॉफ्टवेयर भी दो पार्ट में, एक होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जिसे यूज़र के लिए बनाया जाता है जैसे एम एस ऑफिस। सेकंड होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर जो कि सिस्टम के लिए बनाया जाता है, सिस्टम में यूज़ किया जाता है जैसे विंडोज़ है ना, ऑपरेटिंग सिस्टम, लिनक्स, ये सभी चीज़ें। तो अभी हम आपको कैरेक्टरिस्टिक्स बता रहे हैं, कंपोनेंट हो गया अपना, उसके बाद फुल फॉर्म जनरेशन्स भी डिस्कस करेंगे। अभी देखिए यहाँ पे हम आपको बता रहे हैं characteristics of computer, यानी Computer का विशेषता क्या है। जब आप Computer सिस्टम यूज़ करते होंगे तो आपने नोटिस किया होगा, सबसे पहला होता है स्पीड। स्पीड Computer का बहुत ज़्यादा होता है, आपने नोटिस किया होगा जब आप कोई काम देते होगे तो बहुत जल्दी ये करके दे देगा आपको। सेकंड होता है एक्यूरेसी। Computer अपने रिजल्ट को लेके बहुत ज़्यादा एक्यूरेट रहता है, यानी एकदम हंड्रेड परसेंट वो करेक्ट रिजल्ट देता है, कोई रॉन्ग आउटपुट नहीं देगा ये। थर्ड होता है अपना storage. Computer large amount of information या फिर डेटा को स्टोर करके रख सकता है, इसकी मेमोरी बहुत ज़्यादा होती है, टीबी में होती है आजकल तो, ठीक है, टेराबाइट। फोर्थ होता है क्विक डिसीजन। Computer का जो डिसीजन लेने का कैपेसिटी है वो बहुत ज़्यादा होता है। मान लीजिए आपका डेटा Computer के किसी भी पार्ट में रखा हो, आप एक बार Computer के सर्च बार में सर्च कर दो, वो कहीं ना कहीं से उठा के एक सेकंड में आपको वो डेटा प्रोवाइड कर देगा। लास्ट देखो जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रिपीटेड कैपेबिलिटी। आप अगर एक इंसान को एक ही काम को हज़ार बार करने के लिए दोगे तो वो क्या करेगा, बोर हो जाएगा, उसका स्पीड कम हो जाएगा और वो हो सकता है वो गलत काम कर दे, ठीक है, उसका काम जो राइट ना हो। लेकिन Computer में ये सब नहीं होता, वो क्या करेगा, रिपीटेड काम को उसी स्पीड से उसी एक्यूरेसी के साथ रिपीटेड टाइम तक बिना बोर हुए करके दे देता है। कमांड पे काम करता है ना Computer, इसीलिए। अभी फुल फॉर्म देखो Computer का, जो कि एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है या फिर कोई पूछ भी सकता है आपसे। Commonly operating machine purposely used for technologies and educational research. Technology और एजुकेशनल रिसर्च के लिए जो ज़्यादातर यूज़ होने वाला मशीन है वो होता है Computer, जो कि आपको इसके फुल फॉर्म में दिख सकता है। अभी सीपीयू देखो, सीपीयू जो कि Computer का हार्ट होता है, दिल होता है, जो कि सारा काम वही करता है। इसका फुल फॉर्म होता है central processing unit. RAM, RAM होता है मेमोरी, इसका फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। रोम क्या होता है, रोम भी एक मेमोरी होता है जिसका फुल फॉर्म होता है read only memory. RAM ROM के ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो लेक्चर बनाया है, वो वीडियो इस वीडियो के एंड में आपको मिल जाएगा, उसमें आपको ये क्या होता है मैंने डिस्कस किया है। अभी यहाँ पे आप देखो हमारा सीपीयू को अगेन टू पार्ट में डिवाइड किया गया है अलग-अलग ऑपरेशंस के लिए। पहला होता है A L U, arithmetic logic unit. अगर आपको कोई मैथमेटिकल टास्क परफॉर्म कराना हो, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन या फिर दो नंबर को कंपेयर करना हो, तब वो काम आपका ए एल यू करेगा।
और सी यू का फुल फॉर्म होता है कंट्रोल यूनिट। Computer में जितना भी काम होता है उसको ये सी you control करता है। जैसा कि इसका नाम ही देखते हैं, पूरे Computer को ये कंट्रोल करके रखता है, इसी के ऊपर ये Computer अपना चलता है। अभी हम आपको Computer का मेमोरी के बारे में बताने जा रहे हैं और जनरेशन्स, कितने जनरेशन्स होते हैं, वो कब कब रिलीज़ किए गए थे, उसके बारे में आपको चलिए डिस्कस कर रहे हैं। अभी आप यहाँ पे मेमोरी देखो तो सबसे पहला देखो हार्ड डिस्क है। एच डी डी का मतलब होता है हार्ड डिस्क ड्राइव। ये सेकेंडरी मेमोरी का अपना एग्जाम्पल है। सेकंड देखो रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी, जो कि प्राइमरी मेमोरी का एग्जाम्पल है। थर्ड होता है रोम, रीड ओनली मेमोरी, ये भी प्राइमरी मेमोरी है। मेमोरी दो पार्ट में होता है, एक होता है प्राइमरी, जो कि ये दोनों प्राइमरी मेमोरी है, और ये अपना सेकेंडरी मेमोरी है, ये बैकअप स्टोरेज प्रोवाइड करता है। पेन ड्राइव भी आप लिख सकते हो सेकेंडरी मेमोरी के लिए, जो कि बाहर से यूज़ करते हैं हम लोग यूज़ करने के लिए, ठीक है। इसके ऊपर भी मैंने Computer मेमोरी के ऊपर एक वीडियो बनाया है, वो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको नीचे दे दूँगा। अभी जनरेशन्स देखो, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Computer अगर आप पढ़ते हो तो जनरेशन आपको ज़रूर आना चाहिए। पहला होता है फर्स्ट जनरेशन। फर्स्ट जनरेशन के लिए कोर एलिमेंट में वैक्यूम ट्यूब टेक्नोलॉजी यूज़ किया गया था और इसे 1946 में रिलीज़ किया गया था। फर्स्ट जनरेशन हो गया। सेकेंड जनरेशन Computer का है ट्रांजिस्टर कोर एलिमेंट यूज़ किया गया था, यानी ट्रांजिस्टर टेक्नोलॉजी था 1959। अभी आप ये मत भूलना कि फर्स्ट जनरेशन कहाँ से कहाँ तक था। 1946 से ओबियसली 1959 तक रहा होगा, क्योंकि सेकंड जब तक नहीं आया तब तक तो वही रहा होगा। अभी थर्ड क्या हो रहा है, थर्ड जनरेशन में यूज़ किया गया है इंटीग्रेटेड सर्किट्स कोर एलिमेंट था, जो कि 1965 में रिलीज़ किया गया था। फोर्थ जनरेशन Computer में लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड सर्किट्स को यूज़ किया गया था कोर एलिमेंट के तौर पे, टेक्नोलॉजी के तौर पे। इसे 1971 में रिलीज़ किया गया था और ये 1985 तक था। उसके बाद अभी फिफ्थ जनरेशन चल रहा है, जो कि ऑनवर्ड से अभी इस पे काम चल रहा है, 1985 से यही अभी तक है। तो Computer बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है आज के रियल लाइफ के हिसाब से भी। आपको बता दूं कि आप अपना जो स्मार्टफोन भी, एंड्रॉयड फ़ोन भी जो यूज़ करते होंगे तो उसमें भी आप देखोगे कि वो भी एक मिनी Computer का ही एग्जाम्पल है, ठीक है। तो मैंने इस वीडियो में आपको Computer के बारे में जितने पॉइंट्स आपसे काउंट किए थे वो पॉइंट्स मैंने आपके साथ डिटेल में डिस्कस कर दिया है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे शेयर कर दीजिए, Channel पे नए हैं SUBSCRIBE कर लीजिए।